हेलो बच्चों, कैसे? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। भाई आज की क्लास में हम लोग class9 का एग्जाम पैटर्न जानेंगे। इसका फॉर्म आ चुका है, भर लेना। कौन कौन बच्चे फार्म को भर सकते हैं, कितनी एज तक भरने हैं और इसमें ये जो आपके सब्जेक्ट आ रहे हैं इसमें कौन कौन से चैप्टर आएंगे, ये सारी बातें आज हम डिटेल में करेंगे। तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब। तो चलिए शुरू करते हैं। उसके बाद आपको क्लास जो है डेली आपको मिलेगी, इसकी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको कराए जाएंगे। सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि क्लास पैटर्न क्या होने वाला है आपका JNVST class9 के लिए। class9 में आपका जो पेपर है उसमें आपके चार सब्जेक्ट आने वाले हैं। आपका हिंदी आएगा, इंग्लिश आएगा, जनरल साइंस आएगा और मैथ आएगा। इंग्लिश यहाँ पे पंद्रह क्वेश्चन होंगे जो कि पंद्रह ही नंबर के होंगे, यानी कि एक सवाल आपका एक नंबर का आएगा। और हिंदी भी पंद्रह नंबर की होगी, जनरल साइंस आपकी पैंतीस नंबर की और मैथ आपका थर्टी फाइव मार्क्स का होगा। टोटल पेपर आपका सौ नंबर का हो जाएगा। और इस पेपर को करने के लिए आपको टोटल ढाई घंटे का समय मिलेगा। Exam will be last for two and half hour, यानी कि आपको दो घंटा तीस मिनट में इस पेपर को कंप्लीट करना होगा। अब यहाँ पे अगर एलिजिबिलिटी की बात माने तो यहाँ पे कैंडिडेट जो है वो तेरह से सोलह साल के बीच में होना चाहिए, यानी कि तेरह साल का है कंप्लीट तो भी वो चलेगा, सोलह साल का कंप्लीट, लेकिन सोलह साल के बाद एक भी दिन ज़्यादा हुआ तो वो नहीं चलेगा और तेरह साल से एक भी दिन कम हुआ तो वो नहीं चलेगा। दूसरी बात, यहाँ पर जेवीएनएसटी में ये नहीं है कि आप जो है किसी भी डिस्ट्रिक्ट को आप वहाँ पे पेपर देने जा सकते हो। As need the Jawahar Navodaya Vidyalaya relevant district and outside centre as the JNVST class 9th examination centre, यानी कि आपका डिस्ट्रिक्ट में भी सेंटर लग सकता है और आपके डिस्ट्रिक्ट से बाहर भी सेंटर लग सकता है, उसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। दूसरा, कोई भी स्टूडेंट है, only student who complete class eight in a government और government recognise school community were in the JNVST appears can be apply admission to JNVST class 9th। यानी कि जो बच्चे ने क्लास एट, जो क्लास एट को पास कर चुका है वही class9 में एडमिशन ले सकता है। ऐसा नहीं है कि उसने क्लास एट पास नहीं की और वो एडमिशन मिल, उसको मिल जाए। उसके बाद हम बात करते हैं सिलेबस की। तो सिलेबस की अगर हम बात करें तो सबसे पहले इंग्लिश का सिलेबस देख लीजिए। इंग्लिश में आपका जो है पंद्रह नंबर का आएगा और यहाँ पर आपके पूरे दस, दस जो है चैप्टर आएंगे। Comprehension, word of and sentence rearranging, structure, modal, persuasion, report, use of preposition, tense and use of the degree of comprehension. इसका जो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। उसके बाद हिंदी में जो आपका आएगा, हिंदी में भी आपके दस चैप्टर पूरे आएंगे। वर्ण विचार, पर्याय, शब्द विवेक, शब्द भेद, अशुद्ध वाक्य को शुद्ध करना, मुहावरा, पद विभेद, लोकोक्तियां, पद परिचय और व्याख्या रचनात्मक। उसके बाद जो आपका साइंस का है, यहाँ पे साइंस का काफी बड़ा सिलेबस आपको मिलेगा और इसमें आपके ज्यादातर जो क्वेश्चन है क्लास सिक्स, सेवन्थ, एट, तीन क्लास से ज्यादा पूछे जाएंगे और इसके लिए आपको टोटल सत्रह चैप्टर को तैयार करना होगा। Crop production, micro organism, food preservation और material, synthetic fibre, plastic, non metals, coal, petroleum, combustion, conservation of plant and animal, reproduction in animal, reaching the age of adolescence important है, इससे बहुत ज्यादा प्रश्न आएंगे। Force and pressure, friction, sound, chemical effect and chemical current, some natural phenomena, light, natural phenomena, lighting, earthquake, pollution, air and water, solar system.
and constellation. उसके बाद आपका जो मैथ का सिलेबस आएगा इसमें टोटल आपके इलेवन चैप्टर इलेवन चैप्टर्स आएंगे, rational number, cube and cube root, direct indirect exponent, square and square root, linear equation, algebraic expression, comparing quantity जिसमें डायरेक्ट इनडायरेक्ट दोनों रेशियो आएंगे, डेटा हैंडलिंग, अंडरस्टैंडिंग और मेंसुरेशन। तो ये सारे आपके जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट हैं जो मैंने आपको बताया, यही आपके पेपर में आने वाले हैं। तो मुझे उम्मीद है कि जो आपको जानकारी चाहिए थी वो बहुत कम टाइम में आसानी से आपको मिल गई होगी। सिलेबस का आप जो स्क्रीनशॉट ले लेना, क्योंकि बच्चे इस तरह के सवाल जो है आपको करने ही होंगे अगर आपको सिलेबस लेना है, सिलेक्शन लेना है। दूसरी बात, क्लास तो मैं आपको यहाँ पे सिलेबस की प्रोवाइड कर दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आएगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। कोई डाउट होंगे तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, अगली क्लास में क्लियर कर दूंगा।